चलिए दोस्तों, आज यहाँ पे बात करते हैं डे सेकेंड की बात, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे डे सेकेंड की बात करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो इस इमेज में, ठीक है, क्या क्या आपको हजार्ड आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। तो सारा कुछ आपको देखना है, ठीक है, लाइव देखना है कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, ठीक है। तो आप इस इमेज को आप देख सकते हो, ये कंस्ट्रक्शन का साइट है। अब इस कंस्ट्रक्शन साइट में जब आपकी ड्यूटी लगती है, आप जाते हो, तो सबसे पहला काम होता है कि आप देख क्या रहे हो, ठीक है। तो मान के चलो आपने इस सराउंडिंग एरिया में देखा, ठीक है। तो जैसे आपने पहले ये देखा कि यहाँ पे एक वर्कर है, दूसरा वर्कर ये है और ये है, यहाँ पे एक तीसरा वर्कर है, ठीक है। काम क्या चल रहा है यहाँ पे, पिलर का काम चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन में जो काम हो रहा है, एक्टिविटीज़ हो रही, इस एक्टिविटीज़ का नाम क्या है, ठीक है। तो ऑब्जर्वेशन भी मैं आपको बता के चलूँगा कि ऑब्जर्वेशन भी क्या है यहाँ पे। तो सबसे पहले एक बार मैं थोड़ा सा यहाँ पे पेंट दूसरा यूज़ कर लेता हूँ, राइट। चलिए येलो कलर का ले लिया मैंने। तो एक वर्कर यहाँ पे खड़ा हुआ है, सॉरी, आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि जो वर्कर है यहाँ पे खड़ा हुआ है, ठीक है। अब इस वर्कर को आप देखोगे तो यहाँ पे पूरा Safety फॉलो कर रहा है, ठीक है। दूसरा वर्कर भी प्रॉपर Safety फॉलो कर रहा है, लेकिन जो तीसरा आदमी खड़ा हुआ है, आप देख रहे हो तीसरे आदमी को, ये महारथी है, मतलब इसको बोल सकते हैं सुपरवाइज़र है। और इस सुपरवाइज़र ने पहली बात क्या किया हुआ है, विदाउट पीपीएस। तो पहला ऑब्जर्वेशन आप क्या लिख लोगे, आंख बंद करके लिख लेना कि फाउंड सुपरवाइज़र विदाउट पीपीएस, वर्कर या सुपरवाइज़र ने पीपीएस नहीं पहना हुआ। पहला ऑब्जर्वेशन ये हो गया। दूसरा, इसी सुपरवाइज़र ने हेडफोन लगाया हुआ है, मतलब ये क्या यूज़ कर रहा है, ईयरफोन का यूज़ कर रहा है। अब ये ईयरफोन यूज़ कर रहा है काम के दौरान, अनसेफ है कि नहीं, राइट। ये पॉइंट आपने लिख लिया। फिर अगली पॉइंट क्या लिखोगे आप, अगला पॉइंट ये लिखे हुए आप कि इस वर्कर ने, मतलब ये जो सुपरवाइजर है जो काम कर रहा है, तो दोनों जो खड़े हैं, ये, ये भी जो खड़ा है अनसेफ कंडीशन में है और ये भी खड़ा है अनसेफ कंडीशन में। कैसे? ये जो पिलर है दोस्तों, ये मैं थर्ड फ्लोर में था और ये ग्राउंड से नीचे देखोगे हाइट कम दिख रही है, लेकिन यहाँ पे अगर वर्कर गिरता है तो ऐसे जगह में डेथ होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। नीचे हमारा पूरा कंस्ट्रक्शन है, ठीक है। तो यहाँ से एक ऑब्जर्वेशन ये मिला कि विदाउट फुल बॉडी हार्नेस, क्यों? अब ये वर्कर काम कर रहा है, क्या यहाँ पे चाहिए, ठीक है। देखो ये पूरा हमारा एक क्लोज चैम्बर है, यहाँ पे जो वर्कर खड़ा है, अगर इसने फुल बॉडी सेफ्टी हार्नेस नहीं पहना, ओके, इसको हम एक्सेप्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो दो वर्कर खड़े हुए हैं, इन दोनों वर्कर को आप ये देख लो एक बार, एक वर्कर ये है, दूसरा हमारा सुपरवाइजर है ये। क्या यहाँ पे लाइफ लाइन नहीं लगाई जा सकती थी दोस्तों? इस पिलर से बांध के और इस पिलर में एक लाइफ लाइन बनाया जा सकता था और सेफ्टी बेल्ट कंपलसरी था यहाँ पे, ठीक है। लेकिन ये अनसेफ एक्ट है। अब एक्सीडेंट इसी वजह से होता है।
ठीक है। तो आपने एक ऑब्जर्वेशन और लगाया, क्या, विदाउट लाइफ लाइन, ठीक है, worker without full body harness, ऐसा आप लिख सकते हो, ठीक है। मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आप समझ जाओगे इस पॉइंट। ये ऑब्जर्वेशन मिल गया। अब और कौन से पॉइंट हो सकते हैं, आप एक बार देखिए इमेज में और खुद आप, आपको नोट करना है क्या ऑब्जर्वेशन है। नेक्स्ट ऑब्जर्वेशन क्या है कि यहाँ पे एक मटेरियल ये रखा हुआ, देखो ये क्या रूल, ये जो मटेरियल रखा है इसमें इसका इक्विपमेंट है, इसका इसमें सामान है, मटेरियल रखा हुआ है। अब मटेरियल लूज है कि नहीं बताओ दोस्तों, क्या नीचे अगर वर्कर खड़ा है, मान के चलो अपोजिट साइड में नीचे एक वर्कर खड़ा है और उसके सिर में गिर गया तो उसकी फेटल हो जाएगी कि नहीं होगा? वो मान के चलो पाँच केजी का इसमें टूल्स रखा हुआ है, नेल्स रखे हुए, इसमें कील रखा हुआ है, इसमें ग्राइंडिंग मशीन रखी हुई है, तो ये गिर सकता है। एक ऑब्जर्वेशन आपने ये ले लिया। और ऑब्जर्वेशन फाइंड आउट करिए। अब यहाँ पे छोटा छोटा देखोगे सर इस वर्कर ने, सुपरवाइजर ने पीपीज नहीं पहना, लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ये ऑब्जर्वेशन है, ठीक है। तो पीपीज के अंदर सारा कुछ आ जाता है। अब यहाँ पे देखना है, बाकी इस वर्कर ने प्रॉपर Safety फॉलो किया, इस वर्कर ने भी प्रॉपर Safety फॉलो किया, लेकिन इसने फुल बॉडी Safety हार्नेस नहीं पहना, वो भी ऑब्जर्वेशन आपने लिख लिया। अगली बात आती है चढ़ने उतरने के लिए एक्सेस है क्या नहीं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं, यहाँ से चढ़ने उतरने का एक्सेस था और मैंने यहाँ पे देखा था, उसकी मैंने फोटो नहीं लिया, ठीक है। यहाँ पे प्रॉपरली एक्सेस है, बट हाँ यहाँ पे फुल बॉडी हार्नेस चाहिए था, मतलब चाहिए था। और एक ऑब्जर्वेशन और क्या ले सकते हो आप यहाँ पे, यहाँ पे ये ले सकते हो जो भी अनवांटेड मटेरियल पड़ा हुआ है, ठीक है, अनवांटेड, तो अनवांटेड मटेरियल जितना भी पड़ा हुआ उसको तो हटाया जा सकता है ना। ये फालतू में स्क्रैप पड़ा हुआ है, इसको नीचे फेंक दो, नीचे फेंक दो, क्या इसको स्क्रैप यार्ड में डाल दो। एक ऑब्जर्वेशन ये आ गया, ठीक है। तो ऐसे हम फाइंड आउट करते हैं दोस्तों ऑब्जर्वेशन। और इसका हेलमेट भी देखो बढ़िया प्रॉपरली यहाँ पे टंगा के रखा हुआ। तो कंस्ट्रक्शन साइड में यही होता है कि वर्कर्स क्या करते हैं, गर्मी की वजह या फिर बहुत से मल्टीपल रीजन होते हैं, दे रिमूव दी हेलमेट, ठीक है, पीपीज हटा देते हैं। और यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा जो एक्सीडेंट होने का खतरा है इस वर्कर के फॉल होने का है, इस सुपरवाइजर का भी फॉल होने का खतरा है। क्यों? क्योंकि ये इसका सुपरवाइजर है, सुपरवाइजर इसका अलाइनमेंट कर रहा है, ठीक है, यहाँ से आपको ये करना है, वो करना है, एक्स वाई जेड करना है, ठीक है। तो ऐसे एक्सीडेंट होता है। तो एक ऑब्जर्वेशन आपने ये देख लिया, ठीक है। अब यहाँ पे वर्कर कैसे गिर सकता है, तो ऊपर देखो बा, बाजू में रोड है, अब गाड़ी जा रही है, नॉइज होगा, नॉइज होने की वजह से माइंड हमारा अनकॉन्शियस हो जाएगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं ना बिहेवियर, बिहेवियर भी एक यहाँ पे रीज़न होता है एक्सीडेंट होने का। बिहेवियर मैं बार बार रिपीट करूंगा, आपको ये बात समझनी होगी, ठीक है। तो ऐसे आपने ऑब्जर्वेशन देख लिया। और क्या हो सकता है, यहाँ पे भी देख सकती है लूज मटेरियल रखा हुआ है, ठीक है। तो कभी भी ऐसा काम कर रहे हो तो आपको ये सारी चीज़ें ऑब्जर्व करनी है। और क्या पॉइंट हो सकता है आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो मैंने आपके सामने लाइव बता दिया कि डे टू में मैंने एक फ़ोटो लिया है, उस कंस्ट्रक्शन साइट में जो एक्टिविटीज़ हो रही है, आप एक्टिविटीज़ क्या हो रही है आप देख सकते हो, सेटरिंग का काम हो रहा है। कौन सा काम हो रहा है? सेटरिंग का। इसमें आपका सिविल का भी काम हो रहा है। अब मतलब ही क्या होगा, धीरे धीरे पिलर पड़ेगा, ठीक है, इसमें कंक्रीट डाला जाएगा, ये पूरा पैकिंग किया जा रहा है, ठीक है।
इसके अंदर कंक्रीट भरा जाएगा, तो ये सारे कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ में ऐसे हजार्ड की पॉसिबिलिटी होती है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ऑब्जर्व करनी है और समझना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं यहाँ तक ही रखता हूँ और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको हेल्पफुल होगी, ठीक है। वीडियो में आपको कोई प्रॉब्लम हुई हो या फिर कोई ऐसा लगता है कोई पॉइंट मैंने मिस किया तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है, क्योंकि मैं ये सारी सीरीज लेके आऊँगा। अभी तो ये छोटा-छोटा कंस्ट्रक्शन है, उसके बाद हम सारा इंडस्ट्री का लाइव सिनेरियो समझेंगे कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, ठीक है, कैसे आप सारा कुछ लर्न कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।